हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल स्टार जी के टेक पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपके लिए आए इस इंटिव्यू में कुछ पूछे गए महत्वपूर्ण सवालों को लेकर आए हैं। तो आप इस वीडियो को अंध तक जरूर देखना और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। तो फिर चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। क्या है? केंडिडेट सोचकर इसका जवाब देती है। चार और पांच हमेशा नौ होते हैं। एक जामिना केंडिडेट से अगला सवाल पोचते हैं। जब पहिये का आविशकार हुआ था तब क्या हुआ था? Candidate कुछ देर सोच कर जवाब देती है यह एक क्रांती का कारण बना एक जामिना Candidate से अगला सवाल पूछते हैं वह क्या है जो वर्ष और शनिवार में एक बार ही आता है Candidate इसका जवाब देती है वर्ष और शनिवार में हिंदी का अक्षर वक ही एक बार आता है एक जामिना Candidate से अगला सवाल पूछते हैं एक बिल्ली के तीन बच्चे थे जन्वरी, मार्च और माई मां का नाम क्या था? Candidate सोच कर इसका जवाब देती है मां का नाम वट यानी क्या था? एक जामिना Candidate से अगला सवाल पूछते हैं यदि आप एक लाल पत्थर को नीले समुद्र में पेक दे तो वह क्या बन जाएगा? Candidate इसका जवाब देती है पत्थर गीला होगा या डूब जाएगा? एक जामिना Candidate से अगला सवाल पूछते हैं आप कच्छे अंडे को बिना तोड़े कंक्रीट के फर्ष पर कैसे गिरा सकते हैं? Candidate इसका जवाब देती है कंक्रीट के फर्ष को तोड़ना बहुत कठिन होता है एक जामिना Candidate से अगला सवाल पूछते हैं सोने की उस वस्तू का नाम बताए जो सुनार की दुकान में नहीं मिलती Candidate सोचकर इसका जवाब देती है 4 पाई, 4 पाई सोने के लिए होती है मगर सुनार की दुकान में नहीं मिलती एक जामिना केंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं रोहन माई में पैदा हुआ, मगर उसका जन्न दिन जून में है कैसे संभव है? केंडिडेट सोचकर इसका जवाब देती है माई एक जगह का नाम है, जन्न जून में हुआ एक जामिना केंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं भगवान राम ने पहली दीवाली कहां मनाई थी? केंडिडेट सोचकर इसका जवाब देती है दीवाली राम के बाद शुरू हुई दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से निवेधन है कि यदि आप सभी को वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक करे और चैनल को सब्सक्राइब करे एक जामिना केंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं मोर एक चिडिया है जो अंडे नहीं देता तो मोर के बच्चे कैसे जन लेते हैं? केंडिडेट सोचकर इसका जवाब देती है मादा मोर अंडे देती है, नर मोर नहीं एक जामिना केंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं आप नाश्ते में क्या नहीं खा सकते हैं? केंडिडेट सोचकर इसका जवाब देती है रात का खाना एक जामिना केंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं ऐसी कौन सी चीज है जो कभी नहीं सरती है केंडिडेट सोच कर इसका जवाब देती है शहेद एक जामिना केंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं WiFi से तेज नेटिविकिنग टेकनोलोजी किसकी है? Candidate सोच कर इसका जवाब देती है WiFi से भी तेज नेटिविकिंग टेकनोलोजी Li-Fi-Li-Fi की है एक जामिना Candidate से अगला सवाल पूचते हैं वकील काले रंग का कोँठी क्यूँ पहनते है? केंडिडेट सोचकर इसका जवाब देती है काला कोट अनुशासन और आत्म विश्वास दर्शाता है एक जामिना केंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं पेट्रोल को हिंदी में क्या कहते हैं दोस्तों ये सवाल आपके लिए हैं दोस्तों इस सवाल का जवाब आप कॉमेंट बॉक्स में बताए हम देखना चाहते हैं कि कितने लोग इसका उत्तर सही सही दे पाते हैं एक जामिना केंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं उंच पानी पीने के पश्चात गर्दन क्यूं हिलाता है केंडिडेट सोचकर इसका जवाब देती है ताकि गर्दन में रुका हुआ पानी उसके पेट में चला जाए एक जामिना केंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं ट्विटर पर दिखने वाली चिडिया का क्या नाम है? केंडिडेट सोचकर इसका जवाब देती है ट्विटर पर दिखने वाली चिडिया का नाम लारी है एक जामिना केंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं कौन सा जीव पानी में रहते हुए भी पानी नहीं पीता है? केंडिडेट सोचकर इसका जवाब देती है चार पाई को तीन अक्षरों में कैसे लिखेंगे Candidate सोचकर इसका जवाब देती है चार पाई को तीन अक्षरों में इस प्रकार लिखेंगे 4 पाई अग्ला सवाल पूछते हैं आप अपने बाएं हाथ में क्या पकड़ सकते हैं, जो आप अपने दाहिने हाथ में नहीं पकड़ सकते? केंडिडेट सोच कर इसका जवाब देती है, अपनी दाहिनी कोहनी. एक जामिना केंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं ऐसा क्या है जिसके दांथ होते हैं लेकिन वो काच नहीं सकता केंडिडेट सोचकर इसका जवाब देती है कंगी एक जामिना केंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं पुलिस को हिंदी में क्या कहा जाता है? केंडिडेट सोचकर इसका जवाब देती है. पुलिस को हिंदी में राजकिय जन्रक्षक कहा जाता है. एक जामिना केंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं. एक युबती को देख मोहन ने कहा यह मेरे दादा के बेटे की इकलोती पुत्री है, वो लड़की मोहन की क्या है? केंडिडेट सोचकर इसका जवाब देती है. वो लड़की मोहन की बहन है. एक जामिना केंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं. एक उट का मुह उत्तर में हैं, दूसरे का दक्षिन में, क्या वे दोनों एकी बर्तन में एक साथ खाना खा सकते हैं? केंडिडेट सोचकर इसका जवाब देती है. जी हाँ, क्योंकि वो आमने सामने बैठे हैं. एक जामिना केंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं. भारत में सबसे पहले आधार कार्ड किसका बना था? केंडिडेट सोचकर इसका जवाब देती है. भारत में सबसे पहला आधार कार्ड रंजना सोनावने का बनाया गया था. एक जामिना केंडिडेट से अगला सवाल पोचते हैं चांद पर दूसरा कदम किसने रखा? केंडिडेट सोचकर इसका जवाब देती है नील आमस्ट्रॉंग द्वारा ही पहला और दूसरा दोनों कदम रखे गए थे एक जामिना केंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं ऐसा क्या है जिसे बनाने में बहुत समय लगता है पर तुटने में एक पल भी नहीं लगता केंडिडेट सोचकर इसका जवाब देती है भरोसा एक जामिना केंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं वो कौन सा जीव है, जिसका दिलकार जितना बड़ा होता है? केंडिडेट सोचकर इसका जवाब देती है. हवेल मचली का, इसकी लंबाए 115 फुट और वजन 150 से 170 तन तक होता है. एक जामिना केंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं. एक बच्चा पाकिस्तान के लाहौर में पैदा हुआ पर वो पाकिस्तानी नहीं है, कैसे? केंडिडेट सोचकर इसका जवाब देती है. वो बच्चा 1947 के पहले पैदा हुआ होगा, तब पाकिस्तान नहीं बना था. एक जामिना केंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं. जेम्स के पिताजी के तीन बेटे हैं. पहले का नाम है जून और दूसरे का जुलाई तो तीसरे बेटे का नाम क्या होगा? केंडिडेट सोचकर इसका जवाब देती है. तीसरे बेटे का नाम जेम्स होगा एक जामिना केंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं सिगरेट को हिंदी में क्या कहते हैं? केंडिडेट सोचकर इसका जवाब देती है सिगरेट को हिंदी में धूम्रपान दंडी का कहते हैं एक जामिना केंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं. हमारे शरीर का सबसे मजबूत अंग कौन सा होता है? Candidate सोचकर इसका जवाब देती है हमारे शरीर का सबसे मजबूत अंग जुबान होता है एक जामिना Candidate से अगला सवाल पोचते हैं भारत में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुवात किस ने की थी? Candidate सोचकर इसका जवाब देती है भारत में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुवात लॉड मैकॉले नेकी थी एक जामिना केंडिडेट से अगला सवाल पूछते हैं क्या होगा अगर एक सुबह आप उठे और पाई कि आप प्रेगनेंट हैं केंडिडेट कुछ देर सोच कर इसका जवाब देती है लड़की मैं अपने पती के साथ सेलिब्रेशन करने के लिए बहुत एकसाइटड होँगी और छुट्टी ले लूँगी